बच्चे हों या बड़े, seekh kabab तो सबके ही फेवरेट होते हैं और मिल जाए चिकन के seekh kabab वो भी घर पे, तब तो भाई दिन बन जाएगा। तो हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त शाजिया और आप सबका welcome है मेरे channel cook daily with Shazia में। आज मैं अपने दोस्तों के लिए लेकर आई हूँ seekh kabab की रेसिपी, वो भी चिकन के seekh kabab, जो खाने में तो लाजवाब है ही, इसको बनाना बेइंतहा आसान है। तो एक बार मेरी इस आसान सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। चलिए तो बातें हो गई बहुत, अब स्टार्ट करते हैं हम फटाफट से अपनी रेसिपी को। अब seekh kabab बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तकरीबन 300 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। उसे अच्छी तरीके से तीन चार पानी से धो लिया और एक स्ट्रेनर पे रख दिया ताकि इसका सारा पानी ड्रेन हो जाए। अब हम इसको करेंगे चॉप। अब हम इसे एक चॉपर में ऐड करेंगे और इसका एक फ़ाइन सा कीमा बना करके तैयार कर लेंगे। और अगर आपके पास बाज़ार का रेडीमेड कीमा है तो उसे भी आप एक दफ़ा ज़रूर ब्लेंड कर लें। ये देखिए, बिल्कुल प्रॉपर सा हमारा जैसे हमें कीमे की कंसिस्टेंसी चाहिए, बिल्कुल वैसा ही कीमा हमारा बिल्कुल घर में तैयार हो गया है। और अगर आप बाज़ार के कीमे को घर पे लेकर के आएंगे तो उसे भी कम से कम एक बार ज़रूर ब्लेंड कर लें, उससे एकदम बिल्कुल स्मूथ सा आपका कीमे का टेक्सचर तैयार हो जाएगा। अब इस कीमे को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, बड़े बोल में, जिसमें हम सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से प्रॉपर मिक्स करेंगे। कीमे का लाजवाब सा टेस्ट बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर एक चम्मच नमक पहले ही ऐड कर लेंगे और कीमे में मिक्स करके इसको साइड करके अभी रखेंगे। हम इसमें नमक के साथ साथ पिसा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड करते हैं, लेकिन आज चूँकि मैं इसमें चॉप करा हुआ गार्लिक यूज़ करूँगी इसलिए मैं आज तरीका आपको दूसरा बता रही हूँ। तो अभी हम नमक इसमें मिला करके इसको साइड कर देंगे। अब हम उसी चॉपर में ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च, साथ में ऐड करेंगे हम प्याज। इन सबको अच्छी तरीके से हमें फाइन सा स्मूथ सा हमें चॉप करना है, बिल्कुल बारीक चॉप करना है, ये ख्याल रहे। तो इसके लिए आपकी चॉपिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। तो अच्छा आपके पास अगर कोई चॉपर हो तो उसमें आप इसको चॉप कर लीजिए, और अगर आपके पास चॉपर ना हो, इलेक्ट्रिक चॉपर, तो आप इसको हैंड चॉपर से भी बहुत ही अच्छे तरीके से यूज स्मूथली इसमें भी चॉप हो जाता है, उसमें भी आप इसको अच्छे तरीके से स्मूथली चॉप कर सकते हैं। यहाँ पर एक मैंने बड़ी साइज़ की शिमला मिर्च ली थी और तकरीबन तीन बड़े साइज़ के प्याज ली हैं। उन्हें अच्छे तरीके से हम पहले चॉप कर लेंगे और चॉप करने के बाद इसका सारा पानी हाथों से निचोड़ निचोड़ करके हम कीमे में ऐड करते चले जाएंगे। अब क्योंकि हमारे कीमे को रेस्ट करते हुए तकरीबन पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। हम इनको अंदर अब सारी की सारी प्याज और जो हमने शिमला मिर्च अच्छे तरीके से चॉप करी है उसे हाथों से दबा दबा करके ऐड करेंगे, जिससे इसका सारा पानी निकल जाए। आप देखेंगे इसके अंदर कितना सारा पानी है, है ना। ये पानी हमें बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है, इसी से हमारे सारे kabab टूटते हैं। हमारा कीमा अगर ड्राई रहेगा तो हमारे kabab भी बिल्कुल ड्राई बनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन दो चम्मच के करीब जिंजर गार्लिक को चॉप करके, और इसके साथ ही मैंने हरी मिर्चों को भी चॉप कर लिया था। हरी मिर्चें आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने तकरीबन छः से सात हरी मिर्चें ऐड करी हैं यहाँ पर, क्योंकि kabab तो थोड़े तीखे अच्छे लगते हैं ना। साथ में हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच के करीब हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे, हाफ चम्मच हम ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच ही हम ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर, और वन फोर टी स्पून ऐड करेंगे हम यहाँ पर काली मिर्चों का पाउडर। और ये है स्पेशल अनारदाना, इसके बगैर तो टेस्ट ही अधूरा है आपके कबाबों का। एक पूरा चम्मच भर करके हम इसके अंदर ऐड करेंगे अनारदाने का पाउडर। अब हम लेंगे seekh kabab का मसाला। अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप इसे डालिएगा, अगर नहीं हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। बाज़ार में इजीली अवेलेबल है, कोई से भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके बाज़ार का बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल फ्लेवर तो आएगा आएगा, खुशबू भी आएगी। हम इसमें से एक चम्मच के करीब seekh kabab के मसाले का पाउडर ऐड करेंगे और अब इन सब चीज़ों के अंदर हम ऐड करेंगे हंग कर्ड। आप यहाँ पर नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने मेरे कहने पर हंग कर्ड यूज़ करा ना तो इसका टेस्ट सच में डबल हो जाएगा। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे इसको और भी ज़्यादा स्मूथ बनाने के लिए एक चम्मच पूरा भर करके इन मक्खन का, और करेंगे इनको अच्छी तरीके से मिक्स। अब kabab की मिक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ख्याल रहे। अब इन सारी चीज़ों को हम हाथों से ऐसा मिक्स करेंगे ना कि सारी चीज़ें एक जान हो जाएं। सबको हमें इतना मिक्स करना है कि आपको लगे ही नहीं कि बिल्कुल एक भी चीज़ अलग से नज़र आए। तो इतना स्मूथली आपको जितना अच्छा आप इसकी मिक्सिंग करेंगे ना उतने ज़बरदस्त आपके kabab बनेंगे। ये देखिए हो गए ना बिल्कुल एक जान। अब क्या करना है हमें, हमें कुछ भी नहीं करना। इनको रेस्ट देने से पहले हम इसके अंदर देंगे चारकोल का स्मोक, जिसे अगर हम इसके, इसको अगर कोयले पे नहीं भी बना रहे होंगे ना तो इसके अंदर बिल्कुल कोयले का स्मोक देने से इसके अंदर खुशबू भी बिल्कुल बाजार वाली आएगी। और कोयले का स्मोक देने के लिए एक जलता हुआ कोयला एक कटोरी के अंदर हम ऐड करेंगे और इसके ऊपर एक थोड़ा सा तेल पोर करेंगे और झट से इसको कवर कर देंगे लिड से। दो से तीन मिनट हम इसका धुएं को बिल्कुल अंदर ही रहने देंगे और उसके बाद हम इसके लिड को हटा करके अच्छी तरीके से प्रॉपरली सबको मिक्स कर लेंगे दोबारा से, जिससे इसका जो फ्लेवर होगा ना, स्मोकी फ्लेवर, वो सब तरफ यानी कि हमारे सारे कीमे के अंदर प्रॉपर इवनली स्प्रेड हो बराबर। और इसको मिक्स करने के टाइम पे अगर आपको यहाँ पर नमक टेस्ट करना है तो करके अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक बैलेंस कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमारे kabab की अच्छी तरीके से मिक्सिंग हो चुकी है। हम इसको रेस्ट करने देंगे और फ्रिज में रख देंगे तकरीबन आधे से एक घंटे के लिए, ताकि ये प्रॉपर सेट हो जाए। अब यहाँ पर तकरीबन एक घंटा कंप्लीट हो चुका है और हमारा कीमा बिल्कुल प्रॉपर सेट हो चुका है। हम अपने हाथों को ग्रीस करेंगे थोड़े से तेल से और इसके हम शेप देंगे कबाबों का। कबाबों को शेप देने के लिए हम क्या चीज़ का यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे पेंसिल का। हम थोड़े-थोड़े कीमे को अपने हाथों में लेंगे और एक पेंसिल को बीच में रखते हुए कबाबों की शेप देते चले जाएंगे। आप चाहें तो इससे प्लेन kabab भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आज टर्किश लुक दूंगी। तो उसके लिए हमें क्या करना है, बिल्कुल बैलेंस करते हुए हम इसको सेट करते चले जाएंगे और अपने अंगूठे और बीच वाली उंगली से इस तरह से प्रेस करेंगे कि ये बिल्कुल टर्किश लुक आए। तो बस इसको बनाने के बाद हम इसको धीरे से निकालेंगे और बिल्कुल पूरा प्रॉपर kabab बना हुआ हमारे हाथों में आ जाएगा। साइज़ आप इससे भी बड़ा करना चाहते हैं तो इससे बड़ा भी कर सकते हैं। ये साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है। इसी तरह से हम अपने सारे के सारे कबाबों को तैयार कर लेंगे जिस तरह से हमने पहले kabab तैयार करा है।
अगर आपने इन कबाबों को फ्रिज में रखा तो आपको असेंबल करना इनको बहुत ही आसान लगेगा। बस ख्याल रहे कि आपको इसको सेट करने के लिए फ्रिज में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होता है कि kabab बिल्कुल भी टूटते नहीं हैं। अब हम इन कबाबों को अच्छी तरीके से प्रॉपरली सारे कबाबों को रेडी करने के बाद, चूँकि आज मैं आपको एयर फ्राई में ये kabab बना के दिखाऊंगी तो ये kabab की रेसिपी आपको और भी ज़्यादा आसान लगेगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं इनको शैलो फ्राई करना तो आप इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। अब एयर फ्राई में फ्राई करने के लिए हम सबसे पहले यूज़ करेंगे इकोबेक शीट का, जिससे हमारे एयर फ्राई को बिल्कुल सेफ्टी रहती है और बहुत ही आपकी आसानी के साथ इसकी सफाई करना बहुत मुश्किल नहीं होता है। पेपर को हटा दीजिए, आपका बिल्कुल एयर फ्राई की बास्केट बिल्कुल साफ़ रहती है, तो धोने धुलाने का चक्कर भी नहीं रहता है। अब इस शीट के ऊपर हम थोड़ा तेल पोर करेंगे और इस तेल को हम इवनली चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे एक ब्रश की हेल्प से। और अब क्या करना है, बस जो हमने प्रिपेयर करके रखे हैं कबाबों को जो शेप दे के रखा है उन्हें एक एक करके हम इस शीट के ऊपर असेंबल कर देंगे। और 180 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर हम तकरीबन 10 मिनट के लिए एक साइड से हम इसको फ्राई करेंगे और 10 मिनट के लिए हम इसकी टर्न को चेंज करके फ्राई करेंगे। बहुत ही आसानी के साथ इसमें kabab बन जाते हैं। और अगर आपके पास एयर फ्राई नहीं है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा पैन के अंदर तेल ऐड करें और इसको शैलो फ्राई कर लें। बहुत ही आसानी के साथ ये शैलो फ्राई भी हो जाते हैं और आपके परफेक्ट से kabab घर में रेडी हो जाएंगे। चलिए तो अब हम अपने कबाबों को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। एयर फ्राई में हम इसको असेंबल कर लेते हैं और अपने एयर फ्राई को स्टार्ट करते हैं। 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम इसे 10 मिनट के लिए स्टार्ट करेंगे और हम तकरीबन 5 मिनट कंप्लीट होने के बाद इसको बीच में स्टॉप करके हम इसके ऊपर एक तेल का ब्रश करेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे जो kabab बनेंगे ना वो बिल्कुल अंदर से तो जूसी बनेंगे बनेंगे, ऊपर से भी बिल्कुल जूसी लगेंगे। तो इनको एक अच्छी सी शाइन देने के लिए एयर फ्राई के अंदर हमें थोड़ा सा हल्का सा तेल का ब्रश करना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम इनको ब्रश करने के बाद दोबारा से असेंबल कर देंगे अपने एयर फ्राई को और इसको अच्छे तरीके से फ्राई होने देंगे। ये देखिए 6 मिनट बचे हुए ना, टाइमर बता रहा है हमारा। अब इसी तरह से हम एक साइड से बेक होने के बाद इसकी साइज़ को हम टर्न कर देंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छी तरीके से प्रॉपरली इसको फ्राई होने देंगे। ये देखिए दूसरे साइड से अभी हमारा थोड़ा कच्चा है ना, इसको भी हमें अच्छे तरीके से प्रॉपरली फ्राई कर लेना है दूसरी तरफ से टर्न करके। बस अब क्या है, 10 मिनट पूरे होते ही ये लाजवाब से प्रॉपर से हमारे seekh kabab घर में हो गए हैं रेडी। आप इनको बनाएं और फुल एंजॉय करें। और हाँ, इस रेसिपी को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अभी हम इसको एयर फ्राई में ही रहने देंगे। जब हम इसको असेंबल करेंगे अपनी प्लेट के ऊपर तब अब इसको हम बास्केट से निकालेंगे, क्योंकि अभी हमारे एयर फ्राई गर्म है ना, जब तक हमारी प्लेट सज रही है तब तक हमारे kabab भी गर्म रहेंगे एयर फ्राई के अंदर।
और हाँ, चूँकि मैंने आपको अपने एक नए गैजेट गैजेट से मिलाया, वो है मेरा एयर फ्राई, तो मैं आपको एक दूसरे अपने गैजेट से मिलाती हूँ। ये है जूलियंस काटना कितना मुश्किल होता है ना, ये है एक जूलियन कटर, जिससे बहुत ही इजीली सारे के सारे फ्रूट्स वेजिटेबल्स के आपके जूलियंस बहुत ही आसानी के साथ घर में कट जाते हैं। तो अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका लिंक आपको ज़रूर शेयर करूँगी। बहुत ही ज़बरदस्त ये गैजेट्स होते हैं जो बहुत ही मिनटों के अंदर आपके बहुत टफ काम को आसानी के साथ कर देते हैं। देखिए कितनी जल्दी हमारे जूलियंस तैयार हो गए ना। चलिए तब हम अपनी हमारे kabab भी तैयार हैं, हमारे जूलियंस भी तैयार हैं, तो हम अपने कबाबों को चले सर्व करने। आप भी बनाएं इस रेसिपी को और फुल एंजॉय करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में इस रेसिपी को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि वो भी इस रेसिपी को ख़ुद भी बनाएं और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ वो भी इंजॉय कर सकें। तो चलिए, अगर आपको मेरी ये झटपट से बनने वाली seekh kabab की रेसिपी पसंद आ गई हो तो मेरी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो अब आपकी दोस्त आपसे विदा चाहती है, फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोज़ और नई नई आसान सी रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। Enjoy your seekh kabab.